हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani energy solution की, और सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि आज इसके अंदर गिरावट देखने को मिली। कल अगर आपने हमारा वीडियो देखा होगा तो आपको पता चलेगा कल की जो है एक लग रही थी संभावना कि इसके अंदर करेक्शन आ सकता है। साढ़े तीन परसेंट की गिरावट तो ऑलमोस्ट आ ही चुकी है। साथ ही साथ अगर आपने पिछले हफ्ते के हमारे वीडियो देखे हुए, जिन्होंने नहीं देखा वो चाहे तो देख सकते हैं। जब ये यहाँ पर था, मैंने बोला था कि ये अभी ये जो यहाँ पर ये लो अभी सपोर्ट ले रहा है, ये कोई छोटा मोटा सपोर्ट ये नहीं, बेवजह नहीं है। यहाँ पर जो है दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज है, इसके ऊपर हम, हम आगे अभी देखेंगे। तो मैंने बोला था कि जब ये ज़्यादा दिनों, ये आपको वो जो है नया सीखने को मिल सकता है, कोई भी शेयर हो, एक पॉसिबिलिटी की अगर बात करें, संभावना की बात करें, तो ज़्यादा दिन के बाद अगर आप देखेंगे कई दिनों के बाद ये इसने दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज के ऊपर इस क्रॉस किया था। मैंने बोला था कि इसको रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है। तब कई लोग इसके अंदर ऊपर की बातें कर रहे थे। अब यहाँ पर पिछले तीन दिनों से अगर देखेंगे तो उसी लेवल के आसपास अब ये सपोर्ट ले रहा है। एक चीज़ इसके अंदर आपने नोटिस की होगी, इसका अभी भी सर्किट लिमिट बीस परसेंट है। इसके अंदर जो है वॉलेटिलिटी थोड़ी सी कम है, ऐसा मुझे लग रहा है। तो अब जो बड़ा सपोर्ट है वो जो है नज़दीक लग रहा है। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है, शॉर्ट टर्म के अंदर जो है थोड़ी सी वॉलेटिलिटी, वॉलेटिलिटी रह सकती है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी हज़ार रुपये के आसपास जो है इसको एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। क्यों, इसका रीज़न क्या है वो भी हम आगे देखेंगे। पहले तो आज के कारोबार की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर डिलीवरी कितनी उठी, तो ये जो है आज डिलीवरी वॉल्यूम जो है अगर देखेंगे सोलह का सोलह लाख के आसपास की डिलीवरी उठी, लेकिन परसेंटेज के अंदर देखेंगे तो अच्छी खासी डिलीवरी उठी है, फिफ्टी परसेंट के आसपास की। और यहाँ पर आगे देखते हैं पंद्रह मिनट का चार्ट। उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पटेल इंटीग्रेट, ये शॉर्ट वीडियो जो है कल ही हमने अपडेट किया था, शेयर किया था। तो डेली हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं, तो वो भी आप जो है देखा ज़रूर करें। आज इसके अंदर अगर आप देखेंगे ये हमारे नए व्यूअर्स के लिए इसका ओपनिंग प्राइस और हाई प्राइस देख सकते हैं। ओपन होने के बाद दस परसेंट के आसपास ये भागा था। तो ऐसे ही जानकारी के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर ले। देखिए कुछ शेयर के अंदर तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न लें, लेकिन आप वो दूसरे हमारे वीडियोस देख सकते हैं, आपको उसके अंदर भी कुछ नया सीखने को मिल सकता है। तो अब देखते हैं पंद्रह मिनट का चार्ट। तो सवेरे ही जो इसके अंदर होना था वो हो चुका है, ऐसा लग रहा है। ऊपर खुला थोड़ा सा, मतलब कि उसके बाद नीचे आया, नीचे आया और यहाँ पर एक इसने जो है लो बनाया, उसके बाद बाउंस बैक देने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद थोड़ी सी स्ट्रेंथ की कमी थी यहाँ पर लग रही थी। उसके बाद जहाँ पर इसने लो बनाया था उसी लेवल के आसपास इसने जो है क्लोजिंग दी है। तो यहाँ पर अब आगे हम वीकली चार्ट के ऊपर इसको हम जब देखते हैं तो एक तो अगर आप देखेंगे जैसे कि मैंने बोला एक ये नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये का जो जोन है वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसके लिए बन सकता है, और वो लेवल अभी जो है ज़्यादा दूर है नहीं। कई लोग अब इसके अंदर जो है प्रॉफिट बुकिंग करने की आ, मतलब कि सोच रहे हैं, लेकिन मैंने बोला था पिछले हफ्ते जब ये यहाँ पर था, कई बार इसने मौके दिए, तीन चार दिन अगर आप देखेंगे तो पौने बारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ से बारह सौ, सवा बारह सौ रुपये के आसपास अगर देखें तो कई बार ये यहाँ पर घूम चुका था। अब यहाँ से जो है ऑलमोस्ट इसके अंदर जो है एक करेक्शन प्रॉफिट बुकिंग आ चुकी है। तो अब यहाँ पर देखिए बेचना हो खरीदना हो वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन अभी जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो जो है फेवरेबल नहीं लगता। अभी भी जो है करेक्शन की संभावना यहाँ पर लग रही है, लेकिन जो सपोर्ट है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करें तो वो अब थोड़ा सा नज़दीक लग रहा है, ज़्यादा नहीं। अभी देखें तो यहाँ पर अब जो ये टिक किया हुआ है वो जो है तकरीबन 980 से हज़ार रुपये का जो जोन है वहाँ पर इसको अच्छा खासा सपोर्ट मिल सकता है अगर ये जो प्रॉफिट बुकिंग है ये कंटिन्यू रहती है तो। संभावना ऐसी यहाँ पर लग रही है कि प्रॉफिट बुकिंग ये हो सकती है, लेकिन आज जो डिलीवरी वॉल्यूम जो 50 परसेंट से ज़्यादा रहा है तो थोड़ी सी संभावना ये भी यहाँ पर लग रही है कि थोड़ा सा एक हज़ार पचास या फिर इस लेवल के आसपास या संभलने की भी कोशिश करें। लेकिन अगर करेक्शन आता है तो ये जो है एक अच्छी खासी नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये के आसपास इसको सपोर्ट मिल सकता है और ये लेवल जो है अभी अस्सी रुपये या सौ रुपये ही दूर है अभी की बात करें तो। इसके अंदर थोड़ी सी वोलेटिलिटी कम यहाँ पर लग रही है। अब वीकली चार्ट के ऊपर बड़ी मूविंग एवरेज लगाते हैं तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे, अब ऊपर की अगर बात करें तो उसके बारे में भी हमने चर्चा की थी कि 50 वीक का जो मूविंग एवरेज है ये यहाँ पर अभी रजिस्टर ले रहा है। पिछले हफ्ते इसके ऊपर गया था, वापस से नीचे इसके नीचे इसने क्लोजिंग दी और इस हफ्ते भी इसके नीचे अभी ये बना हुआ है। ये इसी तरीके का है जैसे इंट्राडे के अंदर कोई रजिस्टर को पार करता है उसके बाद वापस से नीचे आ जाता है इंट्राडे में डेली अगर बात करें तो। तो अभी ये जो है 1150 के आसपास ये तो पहला इसका रजिस्टेंट ये है, इसके रजिस्टेंट के बारे में भी हम देखेंगे। और तेज़ी की बात करें तो कुछ सरप्राइजिंगली न्यूज़ आए तो इसके अंदर तेज़ी भी आ सकती है, अदरवाइज इसके अंदर या तो कंसोलिडेशन या तो प्रॉफिट बुकिंग जो है ये कंटिन्यू रह सकती है। कंसोलिडेशन के अंदर अगर देखें तो पच्चीस पचास रुपये ऊपर भी जा सकता है और पच्चीस पचास रुपये नीचे भी आ सकता है। अब यहाँ पर अगर देखेंगे वीकली चार्ट के ऊपर तो हंड्रेड वीक का मूविंग एवरेज चौदह सौ के आसपास है, टू हंड्रेड वीक का मूविंग एवरेज तेरह सौ के आसपास है। ये बात हो रही है अगर कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आती है तब की बात है, तो ये यहाँ तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। लेकिन पहले ये साढ़े बारह सौ रुपये का लेवल क्रॉस करना इसका ज़रूरी बन सकता है, बन, मतलब कि अगर इसको क्रॉस करे तभी जो है ये चौदह सौ रुपये तक जा सकता है, अदरवाइज ये अभी जो है ये ही एक जो है स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस इसके लिए बना हुआ है। और डेली चार्ट के ऊपर इसको 200 दिनों का मूविंग एवरेज, जैसे कि मैंने बोला था कि ये जो अभी तीन चार दिन से ये सपोर्ट ले रहा है, ये यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, आप देख सकते हैं एक हज़ार और सत्तर के आसपास 200 दिनों का मूविंग एवरेज है और कई दिनों के बाद इसके ऊपर निकला। अब यहाँ पर मैंने बोला था कि ये रिटेस्ट अब ये कर रहा है इसको। अब ये भी हो सकता है कि अब मार्केट के ऊपर कल के दिन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण रह सकता है। जो अदानी टोटल गैस, उसके बारे में भी कई लोगों की इसके भी अंदर होल्डिंग होगी, उनका जो सपोर्ट जोन है बिल्कुल उस इसका सपोर्ट जोन भी जो है उसी लेवल के आसपास अभी यहाँ पर लग रहा है। भाव भी जो है दोनों का थोड़ा सा मैच मतलब कि एक सिमिलर सा यहाँ पर हो चुका है, वो भी ग्यारह सौ के करीब है, ये भी ग्यारह सौ के करीब है और इसके अंदर भी वही सिचुएशन बनी हुई है। ऐसा लग रहा है कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है। ये जो दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज है इसको संभाल पाता है या नहीं वो देखना बनता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे पिछले तीन दिनों से जो है वहीं पर ये सपोर्ट ले रहा है।
अगर इसको तोड़ता है तो ये मतलब कि एक हज़ार पचास, एक हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास इसकी संभावना रह सकती है जाने की। और डेली चार्ट के ऊपर अब इसके इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज भी हम देखें तो इसके बारे में भी आप देखें, अभी ये साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास है, ये भी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बन सकता है, लेकिन ये लेवल नहीं जिस लेवल के ऊपर अभी है ये ये मूविंग एवरेज काफ़ी तेज़ी से ऊपर आ रही है, तो ये भी इसी हफ्ते शायद 970 से हज़ार रुपये के बीच में आ सकती है, ये भी ना भूले। तो वो जो 980 से हज़ार रुपये का जो जोन है काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसके लिए बन सकता है। जो लोग नई बाइंग करना भी चाहते हैं तो इस लेवल के आसपास इसको, इसके ऊपर जो है आप नज़र बना कर रख सकते हैं, वो भी स्टॉप लॉस के साथ। कई लोग हमें पूछते हैं कि इसके अंदर नई बाइंग कब की जा सकती है, कब की जा सकती है। तो यहाँ पर अभी देखें बोलिंजर बैंड की भी बात लिख देते हैं, यहाँ पर भी जो अदानी टोटल गैस के बारे में चर्चा की थी वही चीज़ यहाँ पर भी दिख रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये कंसोलिडेशन थोड़ा सा और बढ़ता है तो एक चीज़ यहाँ पर भी हो सकती है कि ये जो ऊपरी लाइन है बोलिंजर बैंड की और ये जो मिडल लाइन है ये भी ऊपर जा रही है, तो इन दोनों के बीच में थोड़े थोड़े दिन जो है ये रेंज बाउंड रह सकता है। नीचे में ये निचली जो निचली लाइन नहीं, बीच की ये जो लाइन है वहाँ पर सपोर्ट और ऊपर में जो है ऊपरी लाइन के ऊपर ये रजिस्टेंस फेस कर सकता है। और ये बीच की जो लाइन है वो भी अभी ऊपर जा रही है, आने वाले दिनों में ये भी साढ़े नौ सौ तक जा सकती है। और ऊपर की जो ये लाइन है अभी बारह सौ तीस के आसपास है, ये जो है साढ़े तेरह सौ रुपये तक जाने की संभावना रह सकती है। फिर ये इस तरीके से कर्व ले सकती है थोड़े दिन, मतलब कि यहाँ पर इस तरीके से आ सकती है। तो ये भी आप आने वाले दिनों में देख सकते हैं, मतलब कि इसकी संभावना रह सकती है। अब इसके आर एस आई देख लेते हैं, सेवेंटी के आसपास आ चुका है, काफ़ी एक कूल डाउन हुआ है। ऊपर में अगर आप देखेंगे तो बहुत ही ऊपर इसका आर एस आई था, I think eighty five plus था ये। उसके बाद आप देखें तो ये सेवेंटी से आज नीचे आया है। अगर ये मतलब कि थोड़ा सा कंफर्टेबल जोन में अभी आ चुका है ऐसा लग रहा है। और वीकली चार्ट के ऊपर देखेंगे तो सिक्सटी वन के ऊपर है, यहाँ पर भी ये न्यूट्रल कंडीशन में लग रहा है। तो यहाँ पर अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं। तो जो चीज़ यहाँ पर दिख रही है एक हज़ार नब्बे के आसपास का प्राइस है। सपोर्ट अगर देखें स्ट्रॉन्ग सपोर्ट करीब ही दिख रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है। शॉर्ट टर्म की बात करें एक से दो दिन की तो सपोर्ट और रजिस्टेंस देखें तो पहला सपोर्ट जोन अभी भी ये एक हज़ार सत्तर का प्राइस है, लेकिन अगर बाजार के अंदर निफ्टी के अंदर थोड़ी सी करेक्शन और आई तो इसको तोड़ टूटने के जो है संभावना रह सकती है। और छोटे छोटे सपोर्ट अगर देखें तो दूसरा सपोर्ट इसके बाद जो है एक हज़ार और तीस का जोन, उसके बाद देखें तो नौ सौ अस्सी से ये हज़ार रुपये की जो एक पूरी की पूरी रेंज है, यहाँ पर एक इसको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल सकता है। और अगर आप रजिस्टेंस की बात करें कि अगर कुछ ही मतलब कि सरप्राइजिंगली अगर कुछ न्यूज़ आती है या फिर एक बाज़ार के अंदर बाउंस बैक आता है, जैसे कि आज डिलीवरी इसके अंदर अच्छी खासी हुई है जिसकी संभावना थोड़ी सी कम है, अगर बाउंस बैक आता भी है तो कहाँ तक जा सकता है। तो पहला इसका जो रजिस्टेंस एरिया ग्यारह सौ बीस रुपये के आसपास, उसके बाद देखें तो ग्यारह सौ पचास, उसके बाद देखें तो बारह सौ से लेकर बारह सौ पचास का जो जोन है ये एक अभी भी रजिस्टेंस इसके लिए बना हुआ है। ये नज़दीकी रजिस्टेंस है और ये थोड़ा सा दूर का रजिस्टेंस है, तो इसके ऊपर आप अपनी नज़र बना कर रख सकते हैं। जब ये इस रजिस्टेंस को क्रॉस करेगा तब इसके ऊपर हम वापस से चर्चा करेंगे। जैसे कि हमने देखा तेरह सौ से चौदह सौ रुपये वहाँ तक जाने की भी संभावना रह सकती है, लेकिन पहले ये लेवल को क्रॉस करे तब ये जो है हो सकता है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। तो आज के वीडियो में इतना ही, कल वापस से कल इसके ऊपर लाइव मार्केट के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। आज के वीडियो में इतना ही, अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.